लोग सभात पुनाओं भले ही 2024 में होना है लेकिन अभी से ही सभी पाठियां जोड़ तोड़ की रायनिती में व्यस्त है और लगतार नेताओं के दोरे सुरू हो गए 2024 के लोग सभात चुनाओं से पहले राम विलास पासवान के परिवार दो खेमे में बढ़ गया और हलत यह है कि चिराग पासवान और उनके चाचा पसुपति पारस आमने सामने हो गए तो सवाल उठता है कि क्या 2024 के लोग सभात चुनाओं में मोदी के हनुमान वीजेपी का कर सकते हैं नीन धराम इस सवाल का जिक्र का वज़ा यह है कि उचको मोदी का हनुमान कहने वाले चिराग पासवान के तेवर थोड़े बदले बदले नजर आ रहे हैं अलांकि ऐसा कहा जा रहा है कि उनकी पार्टी लोचपारामिलास का भादपा के साथ गड़बंदन होगा पर चिराग के रवईये से ऐसा लग रहा है कि वे हर परिस्तिती के लिए तयार रहना चाह रहे हैं ताकि गड़बंदन होने की स्कति में बीजेपी पर दवाब बना सके और नहीं होने पर भी वे मजबूती से चुनाओ लड़ सके इसी के तहट चिराग पासवान ने पटना में बड़ी रैली का ऐलान किया है दरसल लोच पारामिलास के सुप्रीमों ने अपनी रणीती का खुलासा करते हुए कहा कि उनकी पार्टी लोगसवाचुनाओ के ठीक पहले पटना के गांधी मैदान में बड़ी रैली करेगी चिराग पासवान ने कहा कि हमारे प्रात्मिक्ता लोगसवाचुनाओ और उसके बाद होने वाले उभीहार में बिधान सवाचुनाओ है इसके लिए हम अपनी तयारी कर रहे हैं साथ ही चिराग पासवान ने गडवन्धन को लेकर भी बड़ा खुलासा किया चुनाओ के समय ही हम लोग किसी भी गडवन्धन में सामिल होने का फैसला करेंगे चिराग पासवान ने कहा कि हमने इस मुद्धे पर अभी तक फैसला नहीं किया है हम अभी पार्टि संगठन को मजबूत कर रहे हैं इस बैठक को आयोजित किया गया आने वाले दिनों में विभेद और प्रकोष्टी इसी तरीके की बैठक बिहार के अलग-अलग जगाओं पर आयोजित की जाएगी उद्धेश दोहजार चौबेस के लोकसभा और संभवता मैं मान के चलता हूँ संभवता उसी के साथ या उसी के आसपास बिहार में विधान सभा के भी चुना होंगे उसमें पार्टी का संगढ़न पूरी तरीके से मजबूत हो इस उद्धेश के साथ तमाम प्रकोष्टों की ये समिक्षा बैठके आयोजित की जारी है मतलब की लोचपारांबिलास के सुप्रीमो चिरागपासवान ने ये साथ कर दिया है कि वे फिलाल गड़बंधन करने का विचार नहीं कर रहे हैं वैसे चिरागपासवान बहुत पहले या साफ कर चुके हैं कि वे ऐसे किसी गडवन्धन का इस्सा नहीं होंगे जिसमें नितिस्खमार रहेंगे इसका मतलब या है कि महागडवन्धन में सामिल होने के लिए चिरागपासवान कयार नहीं है लेकिन चिराग पास्वान यह भी नहीं कह रहे हैं कि वो BJP के साथ गड़ बंधन करेंगी जबकि उप चुनावों में भाजपा के लिए उन्होंने जम कर परचार परसार किया इन सब को देखकर लगता है कि चिराग पास्वान भाजपा के साथ कोई माइंड गेम खेल रहा है इन सब की बज़या है कि उनके चाचा पचुपती पारस के अंड़िये मंद्री है ऐसे में भाजपा के साथ संबावित गडवन्धन के दोरान चाचा पच्छुपती पारस की तुल्ला में कमजोर न पड़ जाए इसके लिए उन्होंने सियासी विसाथ बिचाना सुरू कर दिया है वैसे अगर देखा जाए तो भाजपा भी चिराग पासवान के परती महरवान नजर आ रही है ताकि उनका जुकाव इसे और गरवन्धन की ओर ना हो केंदर से चिराग पासवान को दी गई जेट स्रेनी की सुरुप्षा को लोग इसी नजर ये से देख रहे हैं वैसे भी पिछले बिहार विधानसवा चुनाव में चिराग पासवान ने जिस तरह से जद्यू को लुक्सान पहुचाय था या तो सभी को मालूम है ऐसे में भाजपा या कभी नहीं चाहेगी कि पार्टी को चिराग के नराजगी का सामना करना पड़े खासकर नितिस कुमार के NDA से अलग हो जाने पर राजी में मजबूत सहयोगियों की तलास है अगर देखा जाए तो इस लिष्ट में चिराग पासवान सबसे उपर हैं और इसका एहसास उन्हें भी है यही कारण है कि वो भादपा के सामने मजबूत बन कर जाना चा रहे हैं इसी बीच चिराग पासवान ने नितिस कुमार के विपक्षी एकता पर भी जम कर हमला बोला ताकि बीजेपी के मन में कोई संधे न रहे उन्होंने नितिस कुमार पर एटक करते हुए कहा कि विपक्षी खेमे में काईनेता सीम और पीम की रेस में हैं और वे एक दूसरे के नेत्रित्व को फुईकार नहीं कर सकते चिराक पासवान ने कहा कि कोई भी नितिश कुमार के नित्रित्व को फुकार नहीं करेगा उन्होंने कहा जब राजी के लोगों ने ही उन्हें खारिच कर दिया तो सवाल ही कहा है कि देश में पीम के रूप में सुना जाएगा विपक्ष के लोग एक साथ आके तस्वीरे जरूर खिचा सकते हैं और वो तस्वीरे आज से नहीं भईया हम लोग 2014 से देखते आएं लगातार बार बार ये लोग तस्वीरे खिचवाते हैं एक दूसरे के साथ हाथ पकड़ कर पर उसके बाद जब चुनाओ आते हैं तब तक ये भानुमती का कुनवा बनते बनते बिखर जाता इस तरह से चिराक पासवान ने बताना चाहा कि नरेंद्र मोदी के सामने किसी की कोई चुनाओती नहीं है लेकिन लगे हाथों जिस तरह से 18 नवंबर को बड़ी रैली का ऐलान किया है इससे तो यह साफ है कि चिराक पासवान भाजपा के खिलाब माइन गेन खिलने की तयारी में है अब आगे देखना या है कि चिराक पासवान का रूख कैसा रहता है दोस्तों आज के अंख में बस इतना ही अगले अंख में कोई और जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर होंगे लेकिन ऐसे और कहानियों को सुनने और देखने के लिए समाचारफ और प्यूपल लिंग्स का होसला बढ़ाएं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आई तो लाइक और सेयर करें अगर आपके पास कोई सुजा हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखें या फिर ऐसी ही कोई और कहानी सुनना चाहते हैं तो आप हमें कुछ इंपूट्स के साथ जानकारी साजा करें कर दो